Hello everyone, welcome back to Magnet Brains. मैं हूं डॉक्टर रितिका भारद्वाज। मैं लेकर आई हूं Biology फॉर class 11 और आप मेरे साथ पढ़ रहे हैं NCERT Exemplar. यस, आगे बढ़ने से पहले मैं बताऊंगी आज के सेशन में क्या है, लेकिन एक इंपॉर्टेंट बात बता देती हूं, वो ये कि Magnet Brains पर किंडरगार्टन से क्लास ट्वेल्थ तक के सीबीएसई, एनसीईआरटी के जो बुक्स हैं, अदर फेमस राइटर्स की जो बुक्स हैं, उनका course as well as Hindi medium में, इंग्लिश मीडियम में, और यही नहीं competitive exams like olympiad, NTSE, इन सारी चीजों के लिए जो स्टडी मटेरियल है फ्री ऑफ कॉस्ट अवेलेबल है। सारे वीडियोस यहां पर आपको कुछ वीडियोस देखने के बाद भी कोई फीस नहीं देनी पड़ेगी, कोई पेड सब्सक्रिप्शन नहीं लेना पड़ेगा। आप अपने सब्जेक्ट की पढ़ाई बहुत आसानी से आराम से कर सकते हैं with the quality content and best teachers, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है, राइट। इसी बात के साथ हम आज का सेशन स्टार्ट करते हैं। आज के सेशन में हम क्या करने वाले हैं, प्रीवियस सेशन में हमारा जो थर्ड चैप्टर चल रहा था plant kingdom, उसके लिए हमने कंप्लीट कर दिया Quick Revision, फिर हमने सॉल्व किए उसके एमसीक्यूज, उसके बाद हमने सॉल्व किए very short answer type question, और आज हम करने जा रहे हैं शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन, जो कि है बहुत जरूरी, थोड़े से ट्रिकी हैं, लेकिन मैं हूं ना, मैं कराऊंगी सॉल्व और मैं समझाऊंगी कि कैसे कैसे हर क्वेश्चन का आंसर लिखना है हमें। So we will start with the short answer type question for the chapter Plant Kingdom. आइए स्टार्ट करते हैं। So the first question, first question says, why are bryophytes called the amphibians of plant kingdom? Bryophytes को amphibian of plant kingdom क्यों कहा जाता है? जल्दी से बता दो, ये सबसे इजी क्वेश्चन है। क्यों कहा जाता है ब्रायोफाइट्स को कि वो एम्फीबियंस होते हैं plant kingdom के? उसके लिए हमें सबसे पहले ये पता होना चाहिए कि भाई एम्फीबियन का मतलब क्या होता है, तभी तो हम बताएंगे ना कि हमने ब्रायोफाइट को इस कैटेगरी में क्यों रखा। एम्फीबियन का मतलब होता है जब कोई ऑर्गेनिज्म लैंड और वाटर दोनों को यूज करे अपनी लाइफ में, ठीक है, तो उसको हम बोलते हैं एम्फीबियन ऑफ एम्फीबियन। अब ये plant kingdom में एम्फीबियन कौन है? तो वो है ब्रायोफाइटा। ऐसा क्यों है मैडम? ऐसा इसीलिए है क्योंकि ब्रायोफाइट्स बिना पानी के, बिना वाटर के फर्टिलाइजेशन नहीं कर सकते थे। तो क्यों जरूरी था फर्टिलाइजेशन के लिए वाटर? और फर्टिलाइजेशन क्या है? फर्टिलाइजेशन है फ्यूजन ऑफ गैमीट्स, जहां से वो प्रोसेस जहां से एक नया ऑर्गेनिज्म बनने वाला है, और अगर नया ऑर्गेनिज्म नहीं बनता तो फिर और ज्यादा ब्रायोफाइट्स भी नहीं बन पाते, तो फर्टिलाइजेशन के लिए वाटर जरूरी है। लेकिन क्यों जरूरी था फर्टिलाइजेशन? तो हम समझ गए क्यों जरूरी था, क्योंकि फर्टिलाइजेशन में हिस्सा लेने वाले एंथ्रीडियम और आर्किगोनियम दोनों ही तब ग्रो कर पाते जब उनको वाटर मिलता। तो ये दो रीजंस हैं, पहला फर्टिलाइजेशन और दूसरा दी डेहिसेंस या ग्रोथ और the movement of antheridium and archegonium, male and female reproductive part. इसके अलावा वाटर और क्यों जरूरी है?
वैस्कुलर सिस्टम जो है, यानी कि जाइलम और फ्लोएम नाम के जो टिश्यूज होते थे, जो कंडक्टिंग वैस्कुलर टिश्यू हर बड़े प्लांट में देखा जाता है, वो यहाँ प्रेजेंट नहीं थे ब्रायोफाइट्स में। और अगर वो ब्रायोफाइट में प्रेजेंट नहीं है तो भाई पानी तो इनको भी चाहिए, तो ये पानी कहाँ से लेंगे? तो ये केपिलरी एक्शन के थ्रू वाटर ले लिया करते थे, यानी नैरो स्पेस में थोड़ा बहुत जो पानी रहता था उसी से अपना काम चला लिया करते थे, लेकिन वाटर तो इनको चाहिए था। तो ये कुछ रीजंस हैं जिसकी वजह से they have always required water to live and so they are called the amphibians of plant kingdom. समझ में आ गया कौन कौन से पॉइंट लिखने? फर्टिलाइजेशन के लिए जरूरी है, आर्किगोनियम और एंथ्रीडियम के लिए जरूरी है, केपिलरी एक्शन होता है क्योंकि वैस्कुलर टिश्यू इनके पास नहीं है तो पानी तो चाहिए, है ना, तो वो मूव कैसे करेगा केपिलरी एक्शन के थ्रू, तो उसके लिए भी इनको वाटर जरूरी था। और ये सारी चीजों को जब हम जानते हैं तो हम ये समझ पाते हैं कि अगर ये, ये प्लांट अपनी स्पीशीज को आगे सस्टेन कराना चाहता है, अपने ही जैसे नए प्लांट्स को ग्रो कराना चाहता है, तो इसके लिए वाटर बहुत इंपॉर्टेंट है। Okay, so this is the answer to this question. How will you write? See, they inhabit two well defined habitats, land and water. इनके पास दो वेल डिफाइंड हैबिटेट हैं, लैंड पर भी और वाटर पे भी, इसीलिए हम इन्हें एम्फीबियंस ऑफ plant kingdom बोलते हैं। क्यों? Bryophytes require water for fertilization, bryophytes को वाटर चाहिए फर्टिलाइजेशन के लिए। Second, water also plays important role in dehiscence of antheridium and archegonium, यानी मेल और फीमेल रिप्रोडक्टिव पार्ट के काम करने के लिए भी उन्हें वाटर चाहिए था, वो मैंने आपको बता दिया। As it lacks proper vasculature, proper vasculature नहीं है, जाइलम फ्लोएम नहीं है। Water conduction occurs through capillary action, और वाटर जो कंडक्ट होता है इस प्लांट की बॉडी में वो किसके थ्रू होता है? केपिलरी एक्शन के थ्रू। केपिलरी एक्शन का मतलब भी मैंने आपको बताया, जब थोड़ा सा पानी अब्सॉर्ब हो जाए इस प्लांट की बॉडी में from a narrow space a slight amount of water, तो उसको बोलते हैं capillary action. Hence a thin film of water is required on land for survival. इसीलिए भले ही थोड़ा सा पानी हो लेकिन थोड़ा पानी तो जरूरी है उसके लिए जीने को, right? If you it if if the bryophyte wants to survive over land, तो इसको पानी की जरूरत पड़ेगी ही पड़ेगी। That is all about this question. आइए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ मूव ऑन करते हैं। ये बहुत इजी क्वेश्चन था, यहाँ पर आपको सिर्फ कुछ पॉइंट्स बताने हैं कि क्यों जरूरी है वाटर और लैंड पे कैसे कैसे ग्रो हो रहा है, तो कहला गया एम्फीबियन ऑफ plant kingdom. कौन? ब्रायोफाइटा। इसे एमसीक्यू में भी पूछा जा सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आइए देखते हैं। Second question, male and female reproductive organs of several pteridophytes and gymnosperms are comparable to floral structures of angiosperm. मतलब पहला पार्ट कहता है कि जो मेल और मेल और फीमेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन्स होते हैं किसमें? टेरिडोफाइट्स में या जिम्नोस्पर्म्स में, वो कंपेयर किए जा सकते हैं are comparable to floral structure of angiosperm. वो कंपेयर हो सकते हैं फ्लावर के स्ट्रक्चर को, जो किसमें देखा जाता है, फ्लावर किसमें देखा जाता है, एंजियोस्पर्म। तो अब हमें उसी के बारे में बताना है। Make an attempt to compare the various reproductive parts of pteridophyte and gymnosperms with reproductive structures of angiosperm. अब हमें टेरिडोफाइट्स और जिम्नोस्पर्म्स को एक तरफ रखना है और किसको, एंजियोस्पर्म्स को दूसरी तरफ रखना है। इसके मेल और फीमेल रिप्रोडक्टिव पार्ट को कंपेयर करना है एंजियोस्पर्म के फ्लावर्स के स्ट्रक्चर से। इतनी बात समझ में आ गई? आओ कंपेयर करते हैं। अगर ऐसा क्वेश्चन किसी भी टॉपिक से रिलेटेड आए जहां आपको कंपेयर करना हो तो कोशिश करिए, ये मेरा एडवाइस है कि आप कोशिश करिए कि आप उसे टेबुलर फॉर्म में यानी कि टेबल बना करके ही रिप्रेजेंट करें, तो आपका आंसर ज्यादा अप्रोप्रिएट होगा लिखने में भी और देखने वाले के लिए चेक करने में भी। ठीक है, तो आओ स्टार्ट करते हैं। क्या करना है, अपन ने दो कॉलम बना लिए, एक तरफ हमने रखा है टेरिडोफाइट और जिम्नोस्पर्म एक साथ, टेरिडोफाइट जिम्नोस्पर्म्स एक साथ रख दिए। दूसरी तरफ हमने रखा है reproductive structures of angiosperm, angiosperm की कैटेगरी एक साथ रख दी। अब यहां पे ये जो टेरिडोफाइट और जिम्नोस्पर्म है, इसके हम सेक्स ऑर्गन्स को, सेक्स ऑर्गन्स को लेके बात करेंगे, और यहां रिप्रोडक्टिव स्ट्रक्चर्स ऑफ एंजियोस्पर्म यानी जो जो इसके फ्लावर में स्ट्रक्चर प्रेजेंट है उसको लेके बात करेंगे और कंपैरिजन करेंगे। तो सबसे पहला होता है कोन। कोन स्ट्रक्चर जो किसमें प्रेजेंट है, जिम्नोस्पर्म में और टेरिडोफाइट्स में। कोन के जैसा ही स्ट्रक्चर रिप्रोडक्टिव स्ट्रक्चर एंजियोस्पर्म में प्रेजेंट है, जिसको हम बोलते हैं फ्लावर। तो इन दोनों में क्या सिमिलैरिटी है, जैसे फ्लावर के अंदर मेल रिप्रोडक्टिव और फीमेल रिप्रोडक्टिव पार्ट्स दोनों हो सकते हैं, सारे पार्ट प्रेजेंट है जो कि किसमें हिस्सा लेंगे, रिप्रोडक्शन में। उसी तरह कोन के पास सारी चीजें प्रेजेंट है यहाँ पे जो रिप्रोडक्शन में हिस्सा लेंगे, मतलब सारे पार्ट्स वहीं पे आ जाते हैं। Next, microsporophyll of pteridophytes and gymnosperm. Microsporophyll मैंने आपको हमेशा से बताया है, माइक्रो जिस वो, जिस स्पोर के आगे लगाओ वो यूजुअली मेल गैमीट को रिप्रेजेंट करता है। तो माइक्रोस्पोरोफिल जो है, माइक्रो का मतलब होता है स्मॉल, तो छोटा वाला जो स्पोर होता है that belongs to the male, male reproductive part, ठीक है। वैसे ही फीमेल, सॉरी, वैसे ही एंजियोस्पर्म्स में मेल वाला पार्ट कौन सा होता है, स्टेमन। स्टेमन के पास क्या होता है, यू रिमेंबर, स्टेमन के पास एक ऐसा फिलामेंट होता है और फिर एंथर होता है और एंथर के अंदर पोलन ग्रेन्स होते थे। तो जैसा फ्लावर में ये स्ट्रक्चर है वैसा ही स्ट्रक्चर जिम्नोस्पर्म और टेरिडोफाइट्स में कंपेरेबल स्ट्रक्चर मेल्स का कहलाता है माइक्रोस्पोरोफिल। तो फिर फीमेल का कौन सा स्ट्रक्चर है, फीमेल का है megasporophyll. Megasporophyll is compared to the pistil और कार्पल। और ये पिस्टल और कार्पल क्या है, do you remember that stigma, style and ovary. That stigma, ये स्टिग्मा था, ये स्टाइल था और ये क्या था? ओवरी। ये तीनों स्ट्रक्चर्स याद है ना, तो इसको हम बोलते थे female reproductive part of a flower. ऐसे ही जैसे यहाँ पर female reproductive part of the flower कौन है, एंजियोस्पर्म में कौन है, पिस्टल या कार्पल, उसी तरीके से टेरिडोफाइट्स और जिम्नोस्पर्म्स में हमारे पास होता है मेगास्पोरोफिल, जो कंसिडर होता है एज फीमेल रिप्रोडक्टिव पार्ट। इसके बाद हम आगे बढ़ते हैं और क्या स्ट्रक्चर कंपेयर कर सकते हैं, तो हम माइक्रोस्पोरेंजियम को कंपेयर कर सकते हैं एंथर से। एंथर के पास क्या है भैया? एंथर, मैंने अभी तुमको डायग्राम बना के बताया था, फिलामेंट और एंथर जिसके पास पोलन ग्रेन्स होते थे, राइट। तो यहाँ माइक्रोस्पोरेंजिया होता है किसमें, अपन अभी आ, किस किस को कंपेयर कर रहे थे, टेरिडोफाइट्स और जिम्नोस्पर्म्स को रख के, और यहाँ एंजियोस्पर्म, तो टेरिडोफाइट और जिम्नोस्पर्म्स में जो स्ट्रक्चर माइक्रोस्पोरेंजिया कहलाता है उसी के बिल्कुल बराबरी स्ट्रक्चर फ्लावर में कौन सा होता है, वो होता है एंथर। और ओव्यूल, ओव्यूल जो है फ्लावर में वो बहुत जरूरी है, तभी फर्टिलाइजेशन में वही काम आता है भाई, उसी से फर्टिलाइजेशन होता है, फ्यूजन होता है, फिर नया ऑर्गेनिज्म मतलब नया फ्रूट बनेगा, सीड बनेगा, ये इन्हीं चीजों से बनने वाला था। तो सिमिलर स्ट्रक्चर टेरिडोफाइट्स में कौन सा होता है, मेगास्पोरेंजियम। टेरिडोफाइट में मेगास्पोरेंजियम। अगर आपको इसे याद करने में प्रॉब्लम आती है तो मैं आपकी ये आ, आ, मुश्किल आसान कर सकती हूँ, और वो क्या है कि जब भी माइक्रो वर्ड लगा हो स्पोर वाली चीजों के आगे तो वो यूजुअली मेल्स को बिलोंग करता है प्लांट में, और मेगा लगा हो तो मतलब कि फीमेल रिप्रोडक्टिव पार्ट या फीमेल रिप्रोडक्टिव सेल को बिलोंग करता है। सिमिलरली यहां पे भी है microsporangium again a male cell, megasporangium again a female spell, female cell. So that is how you can remember. इस तरीके से भी आप याद रख सकते हैं, और हमें कंपैरिजन करना रहेगा टेरिडोफाइट्स, जिम्नोस्पर्म्स और एंजियोस्पर्म एक तरफ, क्योंकि ये थोड़े कम एडवांस थे, एंजियोस्पर्म थोड़ा ज्यादा एडवांस था, तो इसीलिए क्या हुआ, इसीलिए हमने देखो रिप्रोडक्शन तो दोनों में होना था, फ्रूट तो दोनों में, फ्रूट एज इन रिप्रोडक्शन होने के बाद वो सीड बनना और नया ऑर्गेनिज्म तो दोनों में ही बनना था, लेकिन वो बनने के लिए जो प्रोसेस हुई वो भी लगभग कुछ कुछ सेम हुई होगी, पर क्योंकि इन दोनों के डेवलपमेंट अलग अलग हैं, इन दोनों के स्ट्रक्चर्स अलग अलग हैं, तो इनके अंदर इन्वॉल्व स्ट्रक्चर्स भी अलग अलग हैं और उनको हमने कर दिया कंपेयर। क्लियर हुआ? आइए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Next question, third question says heterospory. Third question किसकी बात कर रहे हैं? हेट्रोस्पोरी की। यहां पर क्वेश्चन ध्यान से सुनना, ये जरूरी है। Heterospory, that is formation of two types of spores, microspores and megaspores. Heterospory का मतलब होता है दो टाइप के स्पोर्स बनना, एक कहलाता है माइक्रोस्पोर, दूसरा कहलाता है megaspore. Is a characteristic feature in the life cycle of few members of pteridophytes and all spermatophyte. ये एक ऐसा कैरेक्टरिस्टिक फीचर है जो होता ही होता है। किसमें होता है?
मेंबर्स किसके मेंबर्स? टेरिडोफाइट्स और स्पर्मेटोफाइट्स। टेरिडोफाइट्स में भी होता है और स्पर्मेटोफाइट्स में भी होता है। Do you think heterospory has some evolutionary significance in plant kingdom? क्या आपको लगता है कि ये जो हेट्रोस्पोरी का कंसेप्ट है इसका कोई कनेक्शन है plant kingdom से इन टर्म्स ऑफ एवोल्यूशन? मतलब क्या ऐसा कुछ ऐसा आपको कोई कंपैरिजन नजर आता है जहां आप ये बता सको कि जैसे यहां हेट्रोस्पोरी होती है वैसे ही आगे जाके plant kingdom में और भी कोई प्रोसेस होता है? क्या कोई ऐसा प्रोसेस है, कोई कनेक्शन है इन दोनों के बीच में, इवोल्यूशनरी कनेक्शन जो इवॉल्व हो हो के वहां तक पहुंच के एडवांस हो गया हो दूसरे बड़े हायर प्लांट्स में? हमें उसका आंसर देना है। तो सबसे पहले हम बात करेंगे हेट्रोस्पोरी की। हेट्रोस्पोरी का मतलब ही होता है, हेट्रो का मतलब होता है डिफरेंट, ठीक है। अच्छा, आगे मैं आपको आगे एक्सप्लेन करूं उससे पहले मैं आपको ये चीज दोबारा रिमाइंड करा देती हूं। ये क्वेश्चन देखने में थोड़ा ट्रिकी लगता है हम जब इसे पढ़ते हैं, लेकिन समझो अगर क्वेश्चन को तो कुछ भी डिफिकल्ट नहीं है। क्वेश्चन में सिर्फ इतना पूछा है कि जो हेट्रोस्पोरी का प्रोसेस है जो लोअर प्लांट्स में मान लो होता था, है ना, ये टेरिडोफाइट्स और स्पर्मेटोफाइट्स में लोअर प्लांट्स में होता था, तो क्या वैसा ही कुछ प्रोसेस आगे जाके बड़े ट्रीज बड़े प्लांट्स में भी हुआ, या कुछ ऐसा एवोल्यूशन एवोल्यूशन का कनेक्शन देखने को मिलता है क्या? बस इतना हमें बताना है। तो सबसे पहले अपन ये समझे कि हेट्रोस्पोरी क्या है और इनको भी समझाएं, इनने क्वेश्चन पूछा है तो। हेट्रोस्पोरी होता है जब दो अलग अलग टाइप के स्पोर्स बन सके। अलग अलग टाइप के स्पोर्स का क्या मतलब है? मेगास्पोर और माइक्रोस्पोर। मेगास्पोर मतलब कि बड़ा सेल जो होता है, बड़ा स्पोर जो होता है, और माइक्रोस्पोर छोटा स्पोर होता है, मेल और female respectively. See, heterospory involves formation of two types of spores. दो तरीके के स्पोर बने, microspore smaller in size, microspore बना जो छोटा था साइज में, मेगास्पोर बना मच लार्जर इन साइज, फिर मेगास्पोर बना जो बड़ा था साइज में। अब माइक्रो और मेगा समझ गए होंगे, मैं पिछले क्वेश्चन में अब भी बता चुकी हूं। अब कुछ टेरिडोफाइट्स ऐसे होते हैं जिनमें microspores and megaspores germinate to give rise to male and female gametophyte respectively. अब जब ये स्पोर्स बन जाते हैं ना, मेगास्पोर्स माइक्रोस्पोर्स, तो ये क्या काम करते हैं, ये टेरिडोफाइट्स के अंदर नया मेल और फीमेल गैमेटोफाइट डेवलप कराते हैं। अब जब नया मेल और फीमेल गैमेटोफाइट डेवलप होगा तो क्या होगा, जब मेल और फीमेल गैमेटोफाइट बन गया, मेल गैमेटोफाइट मेल गैमेटोफाइट बना और बना फीमेल गैमेटोफाइट, ठीक है, मैं यहाँ पे पूरा नहीं लिख रही हूँ, बस इतना लिख दे रही हूँ, है ना, समझ गए, मेल गैमेटोफाइट फीमेल गैमेटोफाइट। अब ये दोनों क्या प्रोड्यूस करेंगे, ये प्रोड्यूस कर देगा मेल गैमीट और ये प्रोड्यूस कर देगा फीमेल गैमीट। और जब ये दोनों गैमीट प्रोड्यूस हो जाएंगे तो क्या होगा, जब ये दोनों गैमीट प्रोड्यूस हो जाएंगे तो होगा फर्टिलाइजेशन। फर्टिलाइजेशन होने के बाद क्या होगा आगे, भाई लाइफ कंटिन्यू करने के लिए फर्टिलाइजेशन जरूरी है ना, सिंगेमी जरूरी है ना, तो फिर इतना क्यों सोच रहे हो, अभी तक यही पढ़ते आ रहे हैं। अब हुआ ये कि ये जो मेगास्पोर थे, माइक्रोस्पोर थे, इन्होंने आगे जाकर क्या बना दिया, ये स्ट्रक्चर बनाया। अभी मेल गैमीटोफाइट बनाया और फीमेल गैमीटोफाइट बनाया, इतना तो समझ में आ गया। अब ये जो मेल और फीमेल गैमीटोफाइट है ये क्या करने वाले हैं, ये फर्टिलाइजेशन में हिस्सा लेंगे गैमीट बना करके, ये भी समझ में आ गया। तो हमें ये मालूम है कि हेटेरोस्पोरी क्या होती है, हमें ये मालूम है कि हेटेरोस्पोर्स क्या बनाएंगे, मतलब कि मेगा हेटेरोस्पोर जो प्रोसेस है इसमें मेगा और माइक्रोस्पोर क्या बनाएंगे, गैमीटोफाइट। गैमीटोफाइट क्या बनाएंगे, फर्टिलाइजेशन करेंगे, ठीक। फाइनली इसके बाद जब फर्टिलाइजेशन होता है तो जाइगोट बनता है, जाइगोट बनने के बाद एम्ब्रियो बनता है, ये भी याद है ना। फर्टिलाइजेशन जैसे ही होता है, जब दो गैमीट मिल जाते हैं तो क्या बना लेते हैं, जाइगोट। जाइगोट धीरे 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 डेवलप होके बना लेता है एम्ब्रियो। देखो zygote develops inside the female gametophyte, zygote develop हो गया फीमेल गैमीटोफाइट में। अच्छा ये बताओ यहाँ ऐसा क्यों लिखा है कि ये फीमेल गैमीटोफाइट में ही आ, बना होगा? ऐसा इसीलिए लिखा है कि फीमेल गैमीटोफाइट ही तो बड़ा होता था, मेल गैमीटोफाइट तो छोटा होता था, तो उसी में ग्रो कर पाएगा ना भाई। From evolutionary perspective, this is precursor of seed habit in higher plant. अगर हम इसे इवोल्यूशन की स्टडी में देखें जहां पर नए नए कैरेक्टर्स इवॉल्व होके सारी स्पीशीज में आते जाते हैं, अगर हम इसको उस नजरिए से देखेंगे तो हमें क्या समझ में आएगा? हमें समझ में आता है कि it is a precursor of seed, यानी एक सीड का ही पुराना फॉर्म है, ठीक है। सीड इसका नया फॉर्म है जो एडवांस्ड फॉर्म है, जैसे कि पुराना कंप्यूटर और नया कंप्यूटर, फिर लैपटॉप, और अभी अभी तो बहुत एडवांसमेंट आ गया। तो पुराना एकदम अलग टाइप का था ना, ऐसे थोड़ा घिसा पिटा टाइप का, अभी देखो कितना एडवांसमेंट है, टच स्क्रीन चला लो, टच स्क्रीन लैपटॉप चल रहा है। तो ऐसे ही ये पुराना वाला जो अपने पास सेल है, ये जो पुराना जाइगोट बन के जिसने एम्ब्रियो बना लिया, वो पुरानी कहानी हो गई स्पोर्स वाली। जब हम आगे बढ़े, एवोल्यूशन हो गया, कई साल हो गए, अलग अलग टाइप के ट्रीज आ गए, बड़े बड़े ट्रीज आ गए, एडवांस्ड डिफरेंशिएटेड बॉडी, प्रॉपर हर स्ट्रक्चर दिख रहा है, लीफ दिख रही है, स्टेम दिख रहा है, रूट दिख रहा है। तो वहां पर कौन सा स्ट्रक्चर था जो ये वाला काम करेगा, जो यहां पर ये स्पोरोफिल, स्पोर्स और गैमीट्स काम कर रहे थे, वहां पर वो काम कौन करता है? सीड करता है। Seeds have enabled gymnosperms and angiosperms to tide over long period of unfavorable condition. और सीड एक ऐसा स्ट्रक्चर है वहां पर हायर प्लांट्स में जिसने उन हायर प्लांट्स को इतना बड़ा बना दिया है कि भाई अनफेवरेबल कंडीशन हो तो सीड समझदार है, अपने आप को प्रोटेक्ट करके बैठा रहेगा, फेवरेबल कंडीशन आएगी तो ग्रो होने लगेगा। तभी तो दुनिया में इतने सारे प्लांट्स हो गए, वरना इतने सारे प्लांट्स कैसे बनते, नहीं बन पाते। तो सीड ने हर तरह की सिचुएशन को झेला और झेल करके फिर नए नए बड़े बड़े प्लांट्स बना दिए।
Right? Seeds have also enabled them to spread to wider geographical area through seed dispersal, indeed help these plants in further evolution. और जैसा मैंने आपको बताया कि अलग-अलग जा करके फेवरेबल कंडीशन जैसे ही मिली तो ग्रो करने लग जाते हैं, और यही एक रीजन है कि दुनिया में अलग-अलग अलग-अलग टाइप के प्लांट्स जो हैं वो फैल गए हैं। ऐसा जरूरी नहीं है कि जो प्लांट इंडिया में मिल रहा है वो कहीं और ना मिले, या कहीं और मिलने वाला प्लांट इंडिया में ना मिले, या हमारी सिटी में ना मिले। आज के ज़माने में सब कुछ मिल सकता है, बस करना क्या है, आपको सीड लेकर के आना है। सीड ले आओ, कंडीशंस फेवरेबल प्रोवाइड करो, वो कहीं भी ग्रो करेगा। सो, अब आज के ज़माने में ये चीज़, ये प्रॉब्लम सॉल्व हो गई है। तो बेसिकली देखा जाए तो वो सीड ही है जिसने इन प्लांट्स को एवोल्यूशन में मदद करी है। क्योंकि क्या होता है, जैसे किसी, जैसे सपोजिंगली आप ए, ए नाम की कंट्री से लेकर आ गए एक सीड और आपने बी नाम की कंट्री में वो ग्रो किया, ठीक। अब जब यहाँ ए का कंडीशन अलग था, ए का एनवायरनमेंट अलग था, बी का कंडीशन एनवायरनमेंट अलग है, तो सीड क्या करेगा, अपने आप में थोड़ा सा चेंज करेगा, अडेप्ट करेगा और फिर ग्रो होने, ग्रो होने लगेगा। तो थोड़ा सा एवोल्यूशन हो गया। इस तरीके से, इस प्रोसेस से सीड के द्वारा हर बार एवोल्यूशन होता चला गया। तो ये यहाँ पर जो सीड है, किसमें अपन ने जो सीड्स एंजियोस्पर्म्स और जिम्नोस्पर्म्स में देखे, they they have the comparison with the heterospores. Heterospores का मतलब हमें कनेक्शन दिखता है कि ये पहले ऐसे थे, जब एडवांस हुए तो ये सीड बने, सीड बनकर इन्होंने क्या किया, सीड बनने बन करके इन्होंने अलग-अलग जगह पर सारे तरीके के प्लांट्स को फैला दिया और सीड की मदद से ही आज के टाइम में इतने सारे जियोग्राफिकल एरिया में इतने सारे प्लांट्स प्रेजेंट हैं। बात समझ में आ गई? That is all about this question. इसके बाद हम आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है, how far does Selaginella, one of the few living members of Lycopodiales pteridophytes, fall short of seed habit? कौन सा, कहां तक ये बात सही है कि सेलाजिनेला जो है वो एक लिविंग मेंबर है ना, किसका, टेरिडोफाइट का, it fall short of seed habit. यानी इस क्वेश्चन में पूछा गया है कि जो सेलाजिनेला है वो सेलाजिनेला किसको बिलोंग कर रहा है, टेरिडोफाइट्स को बिलोंग कर रहा है, तो फिर भी वो सीड के हैबिट वाली कौन सी चीज इसमें नहीं है, सीड के हैबिट वाली कौन सी चीज इसमें नहीं है। अगर हम सेलाजिनेला को कंपेयर करें और हायर प्लांट को कंपेयर करें तो इन दोनों में जो कंपैरिजन हमें करना है वो किस चीज को लेके करना है, वो चीज है एम्ब्रियो और सीड। क्यों एम्ब्रियो और सीड मैंने बोला, क्योंकि सेलाजिनेला में एम्ब्रियो से नया ऑर्गेनिज्म बनेगा, हायर प्लांट्स में सीड से नया ऑर्गेनिज्म बनेगा। तो ये तो तुम समझते हो कि दोनों के काम कुछ बराबर, कुछ एक जैसे हैं, है ना, कि नया ऑर्गेनिज्म ग्रो होना है। लेकिन डिफरेंस किस बात का होता है कि सेलाजिनेला की अगर हम बात करते हैं तो सेलाजिनेला में जाइगोट जब बनता है तो जाइगोट कहां बनता है, जाइगोट बनता है फीमेल गैमेटोफाइट में।
फीमेल गैमेटोफाइट में जाइगोट बना। अब ये जाइगोट वहीं पर फीमेल गैमेटोफाइट के अंदर ही रह करके बनेगा एम्ब्रियो, क्योंकि जाइगोट के बाद तो एम्ब्रियो ही बनता है। और जाइगोट कब बनता है? जब फ्यूजन हो जाता है दो गैमीट्स का। दो गैमीट का फ्यूजन हुआ, जाइगोट बना, अब बना एम्ब्रियो। अब जब एम्ब्रियो बन गया है तो एम्ब्रियो क्या करेगा? नया ऑर्गेनिज्म डेवलप करेगा। पर एम्ब्रियो कहां पर रह के नया ऑर्गेनिज्म डेवलप करेगा? उसी फीमेल गैमेटोफाइट के अंदर, क्योंकि उसे प्रोटेक्टिव रहना होता है, न्यूट्रिशन चाहिए होता है और उसे बहुत जल्दी ही अपना ये ग्रोथ का प्रोसेस करना पड़ता है। कौन सा वाला? जिसमें वो ग्रो होके नया रूट शूट लीफ बना सके। ये इतनी बात समझ में आ गई। अब अगर हम सीड की बात करें तो सीड में क्या होता है? सीड जो हायर प्लांट्स के होते हैं वो कैसे होते हैं? उनको थोड़ा, अगर उनको फेवरेबल कंडीशन मिलेगी तो वो अच्छे से ग्रो कर देंगे, अनफेवरेबल कंडीशन मिलेगी तो उनमें ग्रोथ थोड़ा टाइम के लिए रेजिस्ट हो जाएगी, उसके बाद ग्रो होगी, है ना। तो वहां पर वो अपनी ग्रोथ को थोड़ा होल्ड कर सकते हैं, पर यहाँ एम्ब्रियो अपनी ग्रोथ को होल्ड नहीं कर सकता क्योंकि वो रहने वाला है फीमेल गैमेटोफाइट के अंदर। फीमेल गैमेटोफाइट कुछ ही समय तक रहता है इसके लाइफ स्पैन में। इतनी बात समझ में आई। दूसरी चीज, अब दोनों में एक, एक, एक मेजर डिफरेंस आपको पता चलेगा कि ये जो फीमेल गैमेटोफाइट के अंदर एम्ब्रियो रह रहा था, इसके पास अपने आप को प्रोटेक्ट करने के लिए, कवर करने के लिए कुछ था नहीं, तभी तो ये उसके अंदर रह करके सारा काम कर रहा था। बट सीड के पास तो मोनोकॉट होता है, सीड डाइकॉट होता है, यानी कॉटिलेडन्स होते हैं उसको प्रोटेक्ट करने के लिए, आउटर लीफ लाइक स्ट्रक्चर, तो जिसकी वजह से वो प्रोटेक्टेड रह सकता है, इंटेग्यूमेंट रहता है, तो वो आराम से धीरे धीरे जाकर के ग्रो कर सकता है, जो एम्ब्रियो में प्रेजेंट नहीं है। इसीलिए ये दोनों स्ट्रक्चर एक दूसरे से अलग हैं, लेकिन इनके बीच में कनेक्शन है। और वो क्या कनेक्शन है? ग्रोथ का। वो दोनों एक जैसे ग्रो करने वाले, मत, एक जैसे मतलब एक तरह से ग्रो करने वाले हैं। In case of Selaginella answer में क्या लिखोगे? पहले सेलाजिनेला के बारे में बताओगे। Development of zygote in embryo take place within the female gametophyte. Embryo कहाँ डेवलप हुआ? फीमेल गैमेटोफाइट में। Female gametophyte is retained on the parent plant for variable period, और कुछ समय तक के लिए ही रहता है, अ, फीमेल गैमेटोफाइट इस प्लांट की बॉडी में। This is considered as precursor of seed habit. इसे ही हम सीड हैबिट का प्रीकर्सर बोलते हैं, मतलब पहले जो देखा गया। An advanced version of this phenomena is seen in higher plants. और ये जो यहाँ पर चल रहा था, ये जो एम्ब्रियो बना फिर नया ऑर्गेनिज्म बनेगा, ये फीमेल गैमेटोफाइट में रह रहा था, इसी का एडवांस्ड वर्जन हमने देखा हायर प्लांट्स में। Is seen in higher plants like gymnosperms और एंजियोस्पर्म्स। यहां तक तो कहानी क्लियर। इसके बाद क्या हुआ? But unlike seed in higher plant, जैसे कि सीड में ये चीज नहीं होती हायर प्लांट में, क्या कि एम्ब्रियो को जल्दी ग्रो करना पड़े। Embryo Selaginella needs to quickly develop to begin the new generation. Selaginella में एम्ब्रियो को तुरंत डेवलप होना, होना पड़ता है नया ऑर्गेनिज्म बनाने के लिए, लेकिन सीड में ऐसा नहीं है, वो आराम से ग्रो हो सकता है। However, there could be temporary suspension of embryo growth, which is similar to seed dormancy in higher plant. लेकिन कभी-कभी ऐसा होता है कि अगर कोई कंडीशन फेवरेबल नहीं रही तो बहुत थोड़े से समय के लिए, कुछ कम समय के लिए ये अपनी ग्रोथ को रोक सकता है, पर इतना नहीं रोक पाएगा जितना सीड अपनी डोरमेंसी में रोक सकता था। ग्रो तो इसे जल्दी ही करना पड़ेगा इन कंपैरिजन टू सीड। तो इसीलिए इनकी कुछ चीजें बिल्कुल एक जैसी हैं, लेकिन फिर भी इनमें डिफरेंस है। This is all about this question.
आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Each plant or group of plants has some phylogenetic significance in relationship to evolution. Her plant का अपने एक दूसरे से और बाकी ग्रुप्स जो होते हैं प्लांट के उनसे कुछ ना कुछ रिलेशन होता है फाइलोजेनेटिक। फाइलोजेनेटिक का मतलब मैंने आपको पहले भी बताया था, एंसेस्टर ही पूरा जो हमारा एंसेस्टर है उसके द्वारा रिलेशनशिप, ठीक है, कि पूर्वज जो थे वो एक ही थे, ऐसा। Cycas, one of the few living members of gymnosperm, is called as relic of past. Cycas को relic of past बोला जाता है। Can you establish, अभी मैं बताऊंगी, relic of past देख के मत घबराओ। Can you establish a phylogenetic relationship of Cycas with any other group of plant that justifies above statement? क्या आप साइकस को किसी ऐसे ग्रुप से, साइकस जो प्लांट है उसको किसी ऐसे ग्रुप से कंपेयर कर सकते हो जहां पर आपको इसकी एंसेस्ट्री के बारे में पता चले, यानी कि फाइलोजेनेटिक रिलेशनशिप के बारे में पता चले? तो हम साइकस की अगर बात करें तो साइकस कैसा होता है? साइकस जो प्लांट है उसको एक्चुअली में वो एक तो बहुत पुराना प्लांट है, आप ये समझ लो कि वो सबसे पुराना, बहुत पुराना प्लांट है। और साइकस को बोला जाता है कि तुम लिविंग फॉसिल हो क्योंकि उसके फैमिली का, साइकस के फैमिली का एक अकेला मेंबर जो बचा है अब वो है साइकस, इसलिए उसको बोलते हैं कि वो फॉसिल है, लिविंग फॉसिल है, ठीक। और सबसे पुराना है। और यहाँ पे ये जो टर्म लिखा है रेलिक ऑफ पास्ट, मतलब कि अब इसका कोई यूज नहीं है, कोई रिलेवेंस नहीं है पुरानी चीजों से अब इसका। और इसमें इसकी एक स्पेशल बात यह है कि टेरिडोफाइट्स हो या फिर जिम्नोस्पर्म्स हो, इसमें दोनों के ही कैरेक्टर्स देखने को मिलते हैं। तो पहले साइकस के बारे में बताओ। Cycas is considered as living fossil because it is the only living species in the family Cycadaceae. तो ये अपने फैमिली का सिर्फ आखिरी लिविंग ऑर्गेनिज्म बचा है, आखिरी लिविंग प्लांट बचा है, तो हम इसको बोलते हैं कि ये क्या है, लिविंग फॉसिल है। जो बाकी सारी स्पीशीज हैं, all other species of this family are now extinct, बाकी सारी स्पीशीज खत्म हो गई है, मैंने आपको बताया। This plant is often considered as plant of old world, सबसे पुराना है, ये भी मैंने आपको बताया। Which means it is found only at those places which can be associated with some of the oldest rocks in the world. पुराना प्लांट है का मतलब ये है कि ये जो ऑर्गेनिज्म है ये सिर्फ वहीं पाया जाएगा जो जगह भी पुरानी हो, जहां पर सबसे पुरानी रॉक्स हो, जो इसको ये फील कराएं, ये कंडीशंस दें जहां पर ये ग्रो होना चाहता था। भाई आज अगर इसके फैमिली का कोई और मेंबर नहीं है और ये एक अकेला मेंबर बचा है, तो इसका मतलब क्या है कि वो मेंबर सर्वाइव नहीं कर पाए होंगे। सर्वाइव क्यों नहीं कर पाए? क्योंकि उनको कंडीशंस फेवरेबल नहीं लगती थी, उन्हें हैबिट, वो अडेप्ट नहीं कर पाए। अब जब सब मर गए, वो अडेप्ट नहीं कर पाए, फेवरेबल कंडीशन नहीं थी, तो और यही रह गया है, तो ये भी कहाँ ग्रो करेगा जहां इसे फेवरेबल कंडीशन मिलेगी, क्योंकि अडेप्ट तो इसने भी नहीं किया। तो ये अब कहाँ मिलेगा जहां फेवरेबल कंडीशन मिलेगी। तो ये पुराने, क्योंकि बहुत पुराना प्लांट है, तो कहाँ पाया जाता है, बहुत पुरानी जगह जहां बहुत पुराने पुराने ओल्डेस्ट रॉक्स होते हैं वहीं पे पाया जाता है। Due to this reason it is called the relic of past, इसीलिए इसे ऐसी, ऐसा प्लांट बोला जाता है जिसका no longer is in use और पुराना है बहुत, ठीक। तो इसको रेलिक ऑफ पास्ट बोला जाता है। और जब हम आ, इसकी बात करते हैं साइकस की, तो साइकस जो है वो किसको बिलोंग करता है? जिम्नोस्पर्म्स को। लेकिन इसमें जिम्नोस्पर्म्स और टेरिडोफाइट्स दोनों के ही कुछ कुछ कैरेक्टर्स देखने को मिलते हैं, इसीलिए इसे कनेक्टिंग लिंक बिटवीन जिम्नोस्पर्म और टेरिडोफाइट्स भी बोलते हैं। See, moreover, cycas plant shows more resemblance to pteridophytes than gymnosperm. भले ही है जिम्नोस्पर्म, पर टेरिडोफाइट जैसे स्ट्रक्चर्स शो करता है। This shows their phylogenetic relationship. इससे हमें पता चलता है कि इनके एंसेस्टर्स, चाहे जिम्नोस्पर्म हो या टेरिडोफाइट्स हो, इनके एंसेस्टर्स लगभग एक ही रहे होंगे। कुछ एंसेस्ट्री का इनमें रिलेशन है जिसको हम कहते हैं phylogenetic relationship. Some of the characteristics of Cycas indicate this are, क्या क्या कैरेक्टर्स होते हैं साइकस में ऐसे जो हमें ये बताते हैं कि ये जिम्नोस्पर्म जैसा भी है और टेरिडोफाइट्स जैसा भी है? तो वो स्ट्रक्चर्स हैं सीड का शेड होना, सीड का जो लीफ बेस है वो परसिस्टेंट होना, मतलब कि वो कंटिन्यूएशन, वो वहां रहना, परसिस्टेंट यानी जो हमेशा देखने को मिले, तो लीफ बेस इसमें हमेशा देखने को मिलता है। उसके अलावा जब ये प्लांट बडिंग स्टेज में होता है, जब ग्रोथ की स्टेज में होता है, तो इसकी लीव्स जो है वो फोल्डेड रहती हैं, ये भी एक फीचर है। तो देखो ये सारे फीचर्स हमें मेंशन करने रहेंगे। दूसरी बात, एक, एक और फीचर ये भी है कि जो साइकस के पास जो उसका मेल गैमीट है वो कैसा होता है? फ्लैजिलेटेड, वो मूव कर सकता है और वो पोलन ट्यूब भी बना सकता है। सोचो दोनों के कैरेक्टर आ गए, टेरिडोफाइट का भी आ गया, जिम्नोस्पर्म का भी आ गया, फ्लैजिला भी आ गया और पोलन ट्यूब भी बन गया। तो देखो ये सारी चीजें मेंशन करनी है। Seeds are shed when embryo is still mature. Seed जो है वो तभी शेड हो जाते हैं जब एम्ब्रियो मैच्योर होता है। इन अदर जिम्नोस्पर्म्स, जबकि जो बाकी इसके साथ के लोग हैं, इसके साथ के प्लांट्स हैं, जिम्नोस्पर्म्स जो हैं, seeds are shed only when embryo is mature. उनमें तो सीड तभी शेड होता है जब मैच्योरिटी आ जाती है, यहाँ पे बिना मैच्योर हुए ये शेड कर देता है। Megasporophylls appear like leaves. Megaspores जो होते हैं इसके वो लीफ की तरह दिखते हैं देखने में, जो बाकी में नहीं देखने को मिलता बाकी जिम्नोस्पर्म्स में। In spite of presence of pollen tube, भले ही इसके पास पोलन ट्यूब है, male gametes are flagellated, male gametes flagellated है फिर भी, है ना। आप देखो टेरिडोफाइट और जिम्नोस्पर्म का दोनों का फीचर आ गया। Leaf base is persistent, leaf base हमेशा देखने को मिलेगा। It shows circinate taxis, venation like the pteridophytes. इसमें टेरिडोफाइट जैसा सर्सिनेट टैक्सिस देखने को मिलता है और इसका मतलब होता है लीफ का फोल्डेड रहना। सर्सिनेट टैक्सिस का मतलब होता है लीफ का फोल्डेड रहना, और ये फीचर किसका है? टेरिडोफाइट का, ठीक है। लेकिन फिर भी साइकस में ये फीचर देखने को मिलता है। तो बेसिकली यहाँ पर जो मिश्रण इन बातों का निकलता है वो ये है कि इसके पास कुछ फीचर्स टेरिडोफाइट वाले हैं, कुछ फीचर्स जिम्नोस्पर्म्स वाले हैं, ठीक है, और दोनों के ही फीचर्स ये हमें शो कर रहा है। That is all, this is the answer to this question.
जो आपको मेंशन करना है। पहले साइकस क्या है, कैसा है, कैसा प्लांट था, कैसी फैमिली थी, और उसके बाद फिर बताओ कि क्या-क्या स्ट्रक्चर्स देखने को मिलते हैं, क्या नेचर है उसका, पुराना है, पुराने रॉक्स पर ही पाया जाता है, दुनिया में सब जगह पाया जाता है, रेलिक ऑफ पास्ट क्यों कहलाता है, और उसके बाद बताओ कि दोनों फीचर्स जो हैं, चाहे टेरिडोफाइट चाहे जिम्नोस्पर्म, वो कौन-कौन से फीचर्स हैं जो इसमें प्रेजेंट है, उनकी लिस्ट भी आपको देनी पड़ेगी, तभी आपका आंसर जो है वो जस्टिफाइड होगा, बिल्कुल उस तरीके से जैसे कि मैंने आपके लिए किया है। क्लियर हो गया? आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। The heterosporous pteridophytes show certain characteristics which are precursor to the seed habit in gymnosperms. Explain. इनका कहना है कि जो हेटेरोस्पोर्स हैं टेरिडोफाइट्स के, उनमें कुछ फीचर्स, कुछ कैरेक्टर्स बिल्कुल कैसे हैं जैसे सीड में होते हैं। तो इसीलिए ये कह रहे हैं कि हेटेरोस्पोर को हम प्रीकर्सर बोल रहे हैं सीड का, मतलब हम ये कह रहे हैं कि ये पहले था और उससे, इसी के जैसे स्ट्रक्चर से सीड बन गया जो कि जिम्नोस्पर्म में देखा जाता है। तो इसको हमें एक्सप्लेन करना है। तो पहले बताओ हेटेरोस्पोरस का क्या मतलब है। हेटेरोस्पोरस का मतलब है जहां पर दो टाइप के स्पोर्स प्रोड्यूस होते हो, माइक्रोस्पोर भी और मेगास्पोर भी, है ना, दो अलग-अलग टाइप के डिसिमिलर जब स्पोर्स साइज में और शेप में डिसिमिलर स्पोर्स जब प्रोड्यूस होते हैं तो उसको हम बोलते हैं हेटेरोस्पोर। और वो हेटेरोस्पोर डेवलप हुआ तो कैसे कैसे स्पोर्स बने, माइक्रोस्पोर्स और megaspores. Heterospory in pteridophyte leads to development of two different kind of spores. Clear हुआ? ये मैंने आपको बताया, माइक्रोस्पोर और मेगास्पोर, बड़ा वाला स्पोर, छोटा वाला स्पोर, मतलब एक मेल का स्पोर एक फीमेल का स्पोर। और माइक्रो और मेगा मैं पहले भी बता चुकी हूँ कौन सा किसका स्पोर है, बिल्कुल नहीं भूलना है। This is similar to higher plants in which male gametes are much smaller than female gamete. और जैसे मैंने आपको बताया था कि microspore is connected is for the male and megaspore is for the female, ऐसा ही सिमिलर कहां पर होता है, हायर प्लांट्स में, जहां पर मेल वाला जो पार्ट होता है वो कंपैरेटिवली स्मॉल होता है in comparison to female part. Female flower का जो पार्ट होता है, यानी कि हम किसकी बात कर रहे हैं, हम स्टेमन और वहां पर कार्पल पिस्टल की बात कर रहे हैं। Another important feature is in situ development of embryo, which is similar to development of an embryo in higher plant. मतलब यहाँ पर जो एम्ब्रियो डेवलप होगा वो इन situ develop होगा, यानी कि प्लांट की उस बॉडी के अंदर ही डेवलप होगा, जो हायर प्लांट्स में भी देखा जाता है ना, वहीं पे डेवलप होता है। कहाँ पर? ओवरी के अंदर ही, तो फिर सीड भी बाद में डेवलप होगा ना ओव्यूल से। Now the development of embryo inside the female gametophyte enable it to take nutrition from female gametophyte. और डेफिनेटली ये मैंने अभी थोड़ी देर पहले भी आपको बताया था कि जो गैमेटोफाइट है उसके अंदर ये जो स्ट्रक्चर डेवलप हो रहा है जाइगोट के बाद एम्ब्रियो बना के, वो क्यों हो रहा है? क्योंकि उसे न्यूट्रिशन भी तो वहीं से मिलेगा ना, किससे? गैमेटोफाइट से।
Similarly beneficial for proper development of embryo, give certain survival benefit to embryo. अच्छा, ये हमें मालूम है कि क्यों ग्रो हो रहा है फीमेल गैमेटोफाइट के, क्योंकि उसको न्यूट्रिशन मिलेगा, पूरा डेवलपमेंट होगा और डेवलपमेंट के दौरान बहुत सारी एनर्जी चाहिए, तो सारा प्रोसेस अच्छे से फीमेल गैमेटोफाइट के अंदर रहकर ही हो जाएगा डेवलपमेंट का। This can be said that heterospory in pteridophytes is precursor to seed habit in gymnosperm. और क्योंकि वहां पे वो अंदर रह के डेवलप हो रहा है ना, गैमेटोफाइट के, फीमेल गैमेटोफाइट के अंदर सी एम्ब्रियो डेवलप हुआ, वैसे ही जो प्लांट अपन फ्लावर की अगर बात करें जो कहाँ प्रेजेंट है, जिम्नोस्पर्म में, तो वहां पे क्या होता है कि ओवरी के अंदर ओव्यूल डेवलप होगा, फिर सीड बनेगा। तो इसके कुछ जो कैरेक्टर्स हैं वो एक जैसे हैं, बस यही हम हमसे क्वेश्चन में पूछा गया था और हमने दोनों के फीचर्स को बता देना है कि हेटेरोस्पोर टेरिडोफाइट्स कैसे आ, कनेक्टेड हैं, किससे कैसे लिंक्ड हैं, प्रिकर्सर हैबिट शो करते हैं सीड के साथ। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, question number seven, comment on the life cycle, comment on the life cycle and nature of fern prothallus. किसकी बात कर रहे हैं हम? फर्न की बात कर रहे हैं। तो फर्न जो है वो कैसा है? फर्न पहले तो टेरिडोफाइट है, है कि नहीं? टेरिडोफाइट है, टेरिडोफाइट ग्रुप को बिलोंग करता है फर्न। इसके अलावा फर्न की खास बात क्या होती है जिसकी वजह से ये क्वेश्चन पूछा जाता है, वो ये है कि फर्न जो है उसकी जो लाइफ साइकिल होती है वो होती है हैप्लो डिप्लॉन्टिक। वो कैसी होती है? हैप्लो डिप्लॉन्टिक लाइफ साइकिल होती है फर्न के पास। और हैप्लो डिप्लॉन्टिक लाइफ साइकिल है मतलब कि जो स्पोरोफाइट है, स्पोरोफाइट और जो गैमीटोफाइट है, गैमीटोफाइट, वो दोनों ही स्ट्रक्चर देखने को मिलते हैं इसकी लाइफ साइकिल में, मतलब इसके लाइफ में पूरे जन्म से लेके जब तक ये प्लांट खत्म नहीं होगा तो ये दोनों चीजें देखने को मिलती हैं। लेकिन इसमें एक ट्विस्ट ये है कि हैप्लॉइड, हैप्लोडिप्लॉन्टिक लाइफ साइकिल अपन ने क्यों बोला है, हैप्लॉइड स्ट्रक्चर भी है और डिप्लॉइड स्ट्रक्चर भी है। हैप्लॉइड स्ट्रक्चर का मतलब है सिंगल सेट ऑफ क्रोमोसोम वाला और डिप्लॉइड का मतलब है डबल सेट ऑफ क्रोमोसोम जहां प्रेजेंट हो। तो ये दोनों स्ट्रक्चर हैप्लॉइड डिप्लॉइड प्रेजेंट है और ये जो हैप्लॉइड डिप्लॉइड स्ट्रक्चर है ये कौन है? डिप्लॉइड स्ट्रक्चर होता है स्पोरोफाइट, डिप्लॉइड स्ट्रक्चर होता है स्पोरोफाइट और हैप्लॉइड स्ट्रक्चर होता है गैमीटोफाइट। ये बात तो पता है। बस इस ये हमने इंट्रोडक्शन बताया पहले, पहले कि फर्न जो है वो एक टेरिडोफाइट प्लांट है जहां पर हैप्लोडिप्लॉन्टिक लाइफ साइकिल देखी जाती है। वो भी कैसी होती है, कैसे ऑर्गेनिज्म दिखता है, मल्टी सेल्यूलर होता है। और उसके बाद ये बताना है कि ये जो गैमीटोफाइट है और जो स्पोरोफाइट है उसमें से स्पोरोफाइट डिप्लॉन्टिक है, गैमीटोफाइट हैप्लॉन्टिक है।
और ये, ये जो पॉइंट है इसका कि ये दोनों फेजेस शो करता है, वो इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि ये दोनों ही फेजेस को डोमिनेट तरीके से शो करता है। क्लियर? देखो, fern pteridophyte exhibit haplodiplontic condition. कौन सी कंडीशन दिखाता है? हैप्लोडिप्लॉन्टिक, ये हम लिख चुके हैं। In this condition both gametophyte and sporophyte phases are multicellular. दोनों के दोनों फेजेस कैसे हैं? Multicellular. Diploid sporophyte is represented by a dominant independent photosynthetic vascular plant body. Dominant है, इंडिपेंडेंट है। इंडिपेंडेंट क्यों बोला है? क्योंकि फोटोसिंथेटिक है, अपना खाना खुद बनाएगा, ऑटोट्रॉफिज्म शो करेगा। और यही नहीं, वैस्कुलर पार्ट भी प्रेजेंट है। वैस्कुलर पार्ट का क्या मतलब है? जाइलम और फ्लोएम प्रेजेंट है। <clears throat> So the haploid gametophyte is also independent, but it lives for a shorter duration than the sporophyte generation. अब ये जो हैप्लॉइड गैमेटोफाइट है ये भी इंडिपेंडेंट है, लेकिन अगर हम डिप्लॉइड वाले से इसको कंपेयर करेंगे तो हैप्लॉइड वाला जो पोर्शन है वो थोड़ा कम समय के लिए रहता है, एग्जिस्ट करता है पूरी लाइफ में इस फर्न टेरिडोफाइट के। इसके बाद पूछा है कि फर्न प्रोथैलस, अगर हम फर्न प्रोथैलस की बात करें तो फर्न प्रोथैलस कैसा होता है? प्रोथैलस एक ऐसा स्ट्रक्चर है जो अगेन इंडिपेंडेंट है, फोटोसिंथेसिस कर सकता है, राइट, फोटोसिंथेसिस कर सकता है, इंडिपेंडेंट है। देखो, एक तो ये अपन बात कर रहे हैं प्रोथैलस की, ठीक है। प्रोथैलस जो होता है वो कैसा स्ट्रक्चर है, उसके पॉइंट्स लिख लेते हैं फटाफट से। मैंने कहा वो इंडिपेंडेंट है, यानी कि वो क्या करने वाला है, वो फोटोसिंथेसिस करने वाला है, फोटोसिंथेटिक स्ट्रक्चर है, फोटोसिंथेसिस, फोटोसिंथेटिक स्ट्रक्चर है, फोटोसिंथेसिस करने वाला है। इसके बाद इसका नेचर कैसा होता है, ये नेचर में हैप्लॉइड होता है। हैप्लॉइड का मतलब क्या है? Single set of chromosome. जब प्रोथैलस को ग्रो करना होता है तो इसे किस चीज की जरूरत होती है? दो चीजें मैंने आपको बताई हैं जिसकी जरूरत होती है। एक होता है शैडी प्लेस चाहिए इसे, तभी ये ग्रो कर पाएगा, और दूसरा होता है इसके लिए इंपॉर्टेंट वाटर। क्यों वाटर जरूरी है? वाटर जरूरी है फॉर फर्टिलाइजेशन। वाटर किस लिए जरूरी है? फर्टिलाइजेशन के लिए। तो ये हमने चार पांच वर्ड्स में पूरी कहानी समाप्त कर दी है प्रोथैलस की। समझ में आ गया, क्लियर हो गया? बस अब देखो क्या क्या लिखना है आंसर में। नेचर ऑफ फर्न प्रोथैलस पूछा था क्वेश्चन में, हेडिंग डाल दी, prothallus represent the haploid gametophytic generation. एक हैप्लॉइड गैमेटोफाइटिक जनरेशन है, multicellular independent photosynthetic form that lives for a shorter duration, और ये थोड़ा शॉर्टर ड्यूरेशन के लिए रहता है अगर हम इसे कंपेयर करें स्पोरोफाइट से। Prothallus needs a cool damp shady place to grow, उसको शेडी प्लेस की जरूरत होती है। Due to its requirement of water for fertilization pteridophytes are restricted to narrow geographical area. जो टेरिडोफाइट्स होते हैं वो किसी किसी जियोग्राफिकल एरिया में ही पाए जाते हैं। ऐसा क्यों है? ऐसा इसीलिए है क्योंकि वाटर की जरूरत होती है, requirement of water for fertilization, किस समय? फर्टिलाइजेशन के दौरान।
That is all about the prothallus. और प्रोथैलस का, फर्न का जो नेचर है वो सारी चीजें हमने यहाँ पर डिस्कस करी। तो बेसिकली ये तो आप आंसर अपना ऐसे लिखोगे, पर आपको ये वाली सारी बातें याद रखनी है। आप इसका मतलब पॉइंट वाइज, अ, नोट्स भी बना सकते हो। क्लियर हुआ? Okay, so let's move ahead. Question number 8 says, how are male and female gametes of pteridophytes and gymnosperms different from each other? अब देखो इसमें क्या पूछा गया है कि मेल और फीमेल गैमीटोफाइट्स जो होते हैं वो कैसे एक दूसरे से अलग होते हैं, कहां पर टेरिडोफाइट्स और जिम्नोस्पर्म्स में तो बहुत सारे डिफरेंसेस हैं इनके बीच में, लेकिन सबसे बड़ा सबसे बेसिक डिफरेंस किस बात का होता है कि, अ, जो टेरिडोफाइट्स हैं, टेरिडोफाइट्स में रहने वाले जो, अ, मेल और फीमेल गैमीटोफाइट हैं वो कैसे होते हैं, वो होते हैं फ्री लिविंग। लेकिन जो जिम्नोस्पर्म है, जिम्नोस्पर्म के अंदर मेल और फीमेल गैमीट फ्री लिविंग नहीं होते, बल्कि स्पोरेंजिया के अंदर रहते हैं, स्पोरेंजिया के अंदर रहते हैं। Male and female gametophyte of pteridophytes are living, uh, are free living, they are free living in, uh, while in gymnosperms male and female gametes do not have free living existence. वो ऐसे एनवायरनमेंट में हर कहीं नहीं घूम रहे हैं, चलो आज यहाँ घूमा है आज वहां घूमा है, फर्टिलाइजेशन हुआ नहीं हुआ, ये सारा वहां पे नहीं होता। वहां पर क्या रहता है, वो बढ़िया अच्छे से अपने घर में एनक्लोज्ड रहते हैं। कहाँ एनक्लोज्ड रहते हैं? स्पोरेंजिया में। They remain within the sporangia retained on sporophyte. Sporangia के ही अंदर ये सारे के सारे प्रेजेंट रहते हैं और कवर्ड रहते हैं, है ना। They are not expose, they are not free living. अब इसके अलावा भी बहुत सारे डिफरेंस है, तो हम ऐसे टेबल बनाकर डिफरेंशिएट करेंगे। एक जगह हमने ले लिया टेरिडोफाइट और दूसरी जगह हमने ले लिया जिम्नोस्पर्म्स। तो सबसे पहली चीज देखो, सबसे पहले जो टेरिडोफाइट्स हैं उनके पास फ्लैजिला होता है, फ्लैजिलेटेड मेल गैमीट होते हैं। फ्लैजिला होने का क्या मतलब है, फ्लैजिला क्या काम करता है? फ्लैजिला एक ऐसा थ्रेड लाइक स्ट्रक्चर होता है, फ्लैजिला एक थ्रेड लाइक स्ट्रक्चर होता है, जैसे ये ऑर्गेनिज्म, अ, मेल गैमीट है तो ये जो है फ्लैजिला इसके पास रहेगा। पर क्या लगता है ये फ्लैजिला क्यों प्रेजेंट है? ये फ्लैजिला इसलिए प्रेजेंट है ताकि मूवमेंट कर सके। हर जगह सीलिया फ्लैजिला का मूवमेंट का ही तो काम होता है, तो फ्लैजिला प्रेजेंट है। लेकिन जिम्नोस्पर्म्स जो हैं वो नॉन फ्लैजिलेटेड मेल गैमीट हैं, उनके पास कोई फ्लैजिला है ही नहीं। क्लियर? इसके बाद water is essential for fertilization में, हाँ डेफिनेटली अभी भी हमने बात करी थी प्रोथैलस की, फर्न की, तो हमने क्या पढ़ा था कि वाटर जो है वो जरूरी होता है फर्टिलाइजेशन के लिए, किसमें? टेरिडोफाइट्स में। जबकि water is not essential in gymnosperm, वहां पर वाटर का होना जरूरी नहीं है अगर फर्टिलाइजेशन कराना है तो, बाकी एजेंट्स हैं फर्टिलाइजेशन कराने के लिए। Pollen tubes are not formed, pollen tube यहाँ नहीं बनते। भाई क्यों बनेंगे पोलन ट्यूब? पोलन ट्यूब बनने की जरूरत ही नहीं है यहाँ पर। पोलन ट्यूब कब बनता है? जब पोलन ग्रेन आके स्टिग्मा के ऊपर बैठ जाता है और फिर वो स्टिग्मा स्टाइल और ओवरी को क्रॉस करना रहता है उसे, और ओवरी में किसके पास जाना रहता है, एग के पास, फीमेल सेल के पास, है ना, फीमेल जो सेक्स सेल है उसके पास। तो वो क्या करता है कि पोलन ट्यूब बनाता है। ये एक केमिकल की वजह से होता है, केमिकल जो रिलीज होता है उसकी वजह से होता है, तो हम इसे कीमोट्रोपिज्म भी कहते थे, मूवमेंट ड्यू टू केमिकल, याद आ गया। तो उसी रीजन से ये पोलन ट्यूब बन जाता है जिससे कि मेल गैमीट और फीमेल गैमीट मिल सके, ठीक। लेकिन पोलन ट्यूब्स कहां पर बनते हैं, जिम्नोस्पर्म में, वहां टेरिडोफाइट को जरूरत नहीं थी। Archegonia with neck canal cells, archegonia जो होता है, आर्कीगोनिया एक ऐसा स्ट्रक्चर है जिसका शेप फ्लास्क की तरह होता है। कैसा होता है? फ्लास्क की तरह शेप होता है, फ्लास्क जैसा, क्लियर। इसके पास यहां पर एग होता है, यहां पर क्या होता है, एग होता है, और ये यहां पर भी पूरे सेल्स डेवलप रहते हैं, यहाँ पर भी पूरे सेल्स हैं, यहाँ सेल्स हैं, यहाँ सेल्स हैं, यहाँ सेल्स हैं, यहाँ सेल्स हैं, सब जगह सेल्स हैं। आउटर लेयर भी इसकी कई रोज ऑफ सेल की बनी होती है, इसकी जो आउटर लेयर है उसमें भी कई सारे सेल्स देखने को मिलते हैं, ठीक है। इस तरीके से there is a rows of cell, ऐसे करके बहुत सारे सेल्स होते हैं। किसकी बात कर रहे हैं, आर्कीगोनिया। अब इसके स्ट्रक्चर में क्या-क्या प्रेजेंट है वो देख, यहां पर जो स्ट्रक्चर है, ये वाला जो तुम्हें स्वोलन पार्ट दिख रहा है, the swollen part which we can see, वो कहलाता है, वो कहलाता है वेंटर, ठीक है। तो यहां पर जो सेल्स होते हैं वो वेंटर सेल्स होते हैं, और ये जो पोर्शन है ये कहलाता है नेक। तो यहां पर जो सेल्स होते हैं वो नेक सेल्स होते हैं या फिर neck canal, neck canal cells होते हैं। और ये जो है ये है एग जो पार्टिसिपेट करेगा फर्टिलाइजेशन में। क्लियर हुआ? तो ये जो नेक, ये जो नेक है, है ना, इस, इस स्ट्रक्चर का ये फ्लास्क जैसा है ना, तो इसीलिए अपन ने इसको बोला, ये देखो दिखने में भी ऐसा ही है नेक की तरह। तो ये जो नेक है ये कैसा है, इसके पास जो सेल्स होंगे, यहाँ पर जो सेल्स सिचुएटेड होंगे उनको बोला जाता है नेक कैनाल सेल्स। तो आर्कीगोनिया में नेक कैनाल सेल्स हैं क्योंकि ये स्ट्रक्चर है आर्कीगोनिया का, लेकिन यहाँ पर नेक कैनाल सेल्स की जरूरत ही नहीं है। क्लियर हो गया? ये डिफरेंस है दोनों में, टेरिडोफाइट्स और जिम्नोस्पर्म्स के मेल और फीमेल गैमीट्स में। Clear? Okay, very good, excellent. आगे मूव ऑन करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। In which plant will you look for mycorrhiza and coralloid roots? कौन से प्लांट में माइकोराइजा और कोरलॉइड रूट्स मिलते हैं? Also explain what these term mean. तो सबसे पहले हम बात करते हैं माइकोराइजा की। माइकोराइजा जो है वो एक सिम्बायोटिक एसोसिएशन है। सिम्बायोटिक एसोसिएशन का क्या मतलब है? सिम्बायोटिक एसोसिएशन का मतलब है जहां पर दो लिविंग ऑर्गेनिजम्स एक साथ रहते हैं और एक दूसरे को कुछ ना कुछ बेनिफिट प्रोवाइड करते हैं। तो mycorrhiza is a symbiotic association between fungus and roots of vascular plant. Fungus और वैस्कुलर प्लांट के रूट्स के बीच में जो एसोसिएशन है वो कहलाता है mycorrhiza. Mycorrhiza is found in some genus of gymnosperms like Pinus. और हमें एक एग्जांपल बताना था ये कहाँ पाया जाता है, तो पाइनस में पाया जाता है।
अब तुम्हें क्या लगता है कि ये फंगस और वैस्कुलर प्लांट की जो रूट्स हैं ये एक दूसरे को क्या प्रॉफिट देती होंगी? फंगस की मदद से जो रूट्स होती हैं वो बहुत अच्छे से न्यूट्रिएंट और वाटर को अब्जॉर्ब कर पाती हैं सॉइल में से, और जो रूट्स हैं उनसे ये अपना शेल्टर और फूड फ्रूट ले लेती हैं। कौन? फंगस। तो ये इन दोनों का काम है जो एक दूसरे के लिए ये लोग कर रहे हैं, मिलजुल कर रह रहे हैं, और ये कहलाता है माइकोराइजा। किसमें देखा जाता है? ये देखा जाता है पाइनस में। दूसरी बात, कोरेलॉइड रूट। तो पहले तो समझो कि कोरेलॉइड रूट का क्या मतलब है। कोरेलॉइड रूट का मतलब होता है वो रूट जो बिल्कुल कोरल की तरह दिखती हो, जो देखने में कैसी हो, कोरल की तरह। क्लियर? अब क्लो, क्लो, कोरल की तरह कैसे दिखेगी? ऐसी ऐसी ऐसी, कोई ऐसा स्ट्रक्चर नहीं होगा, ऐसे ऐसे दिखेगी, ऐसी रूट जो दिखती है वो कहलाती है कोरलॉइड रूट। और ये जो रूट्स हैं दे शो सिम्बायोटिक एसोसिएशन। ये किसके साथ सिम्बायोटिक एसोसिएशन दिखाती है? नाइट्रोजन फिक्सिंग बैक्टीरिया के साथ। नाइट्रोजन फिक्सिंग बैक्टीरिया बहुत इंपॉर्टेंट बैक्टीरिया, जिसकी वजह से ही नाइट्रोजन इधर उधर हर जगह घूम पा रहा है, एनवायरनमेंट में भी है, सॉइल में भी है, फिर अपर लेयर में भी जा रहा है। तो वो एनवायरनमेंट में जो नाइट्रोजन साइकिल चल रही है उसके लिए तो ये बहुत जरूरी है नाइट्रोजन फिक्सिंग बैक्टीरिया। जब ये फिक्स नहीं करेगा तो भाई जो प्लांट है वो कैसे इसको टेकअप करेगा, सॉइल में से नहीं ले पाता। तो these roots show symbiotic association, but in this case the association is with the nitrogen fixing bacteria cyanobacteria. कौन से बैक्टीरिया के साथ? साइनोबैक्टीरिया के साथ। Many nodules are formed in this roots giving them coralloid appearance. बहुत सारी रूट्स बन जाती हैं तो वो कोरल की तरह दिखता है, इसीलिए कोरलॉइड अपीयरेंस बोला गया है। Examples are Cycas and plant of Leguminosae. Cycas में देखा जाता है, लेग्यूमिनेसी के प्लांट में देखा जाता है। तो ये तीन एग्जाम्पल, एक पाइनस में देखा जाता है माइकोराइजा, साइकस में, और लेग्यूमिनस जो प्लांट होते हैं उनमें देखा जाता है कोरलॉइड रूट। ये एमसीक्यू पॉइंट ऑफ व्यू से भी बहुत इंपॉर्टेंट है, कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स में पूछा जा सकता है। और जहां जहां जो जो चीजें आती है मैं वहां आपको बताते चलती हूँ। तो इसको आप अलग कलर के पेन या पेंसिल से मार्क कर लेना। कोरलॉइड को तो कर ही लेना क्योंकि माइकोराइजा तो हमेशा से पढ़ते आ रहे हो, यही एक नया टर्म है आपके लिए जो अब आपने अभी ही सुना है। अदरवाइज तो माइकोराइजा हमने पहले भी पढ़ा हुआ है, उसमें आपको कुछ भी डिफिकल्टी नहीं है। डिफिकल्टी यहाँ भी नहीं है, तो सिर्फ एसोसिएशन है ना, किसके साथ? नाइट्रोजन फिक्सिंग बैक्टीरिया के साथ। कौन सा वाला? साइनोबैक्टीरिया। क्लियर हो गया? That is all about this question. यहां पर हमने शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चंस इस चैप्टर के लिए किए कंप्लीट। नेक्स्ट सेशन में हम इसी चैप्टर plant kingdom के लिए करेंगे लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चंस को सॉल्व। क्लियर? अब ये जो आप ये सारे क्वेश्चन आंसर्स देखते हो, इसको आप और इजीली आसानी से देख पाओ, इसीलिए Magnet Brains ने आप लोगों के लिए ये काम बहुत आसान कर दिया है, ताकि आप अपने चैप्टर वाइज सब्जेक्ट वाइज जो वीडियोस हैं उनको एक्सेस कर सके इजीली। कहां पर?
जो वेबसाइट है Magnet Brains की वहां पर, या फिर Magnet Brains नाम से जो ऐप है वहां पर। और वेबसाइट को अगर आपको विजिट करना है तो क्या करना है, टाइप करो www.magnetbrains.com। वो टाइप करने पर ऐसा एक पेज आपके सामने ओपन होगा जहां पर सर्च कर सकते हैं आप अपने जो भी कोर्स पढ़ना चाहते हैं उसको, या फिर एक्सप्लोर कर सकते हैं। यहाँ सारे ऑप्शन दिए हैं कि एनटीएससी पढ़ना है, सीबीएसई इंग्लिश मीडियम पढ़ना है, ओलंपियाड पढ़ना है, तो उसको आप सिलेक्ट करिए। जैसे ही आप उसे सिलेक्ट करेंगे तो आपके सामने एक ऐसा पेज ओपन होगा जहां पर देखो यहां सब लिखा है क्लास ट्वेल्थ, इलेवन, टेंथ, नाइन्थ, सारे क्लासेस के। हम क्या पढ़ रहे हैं, एग्जाम्पलर पढ़ना है हमें, NCERT Exemplar पे क्लिक किया, ऐसा एक पेज खुलेगा जहां फिजिक्स, केमिस्ट्री, Biology हर चीज के NCERT Exemplar videos अवेलेबल हैं। तो यहां पर ये देख पा रहे हो, ये नाम भी लिखे हैं टीचर्स के, तो आपको जो भी पढ़ना है आप उस पर क्लिक करो। वॉच नाउ में जैसे ही वॉच नाउ पे क्लिक करोगे तो वो पर्टिकुलर सब्जेक्ट के टीचर का पेज ओपन हो जाएगा उस सब्जेक्ट के साथ, जहां पर पूरा डिस्क्रिप्शन दिया हुआ है। आप उसे देख लीजिए, पढ़ लीजिए, समझ लीजिए। और उसके बाद आप चैप्टर वाइज जो वीडियोस हैं उनको भी देख सकते हैं। यहाँ सीक्वेंस में वीडियोस दिए हुए हैं, उस पर क्लिक करोगे तो ऐसे वीडियो जो है वो प्ले होने लग जाएगा। So it is going to be very easy for you. और यही नहीं, जो आपके आसपास आपके जितने भी हिंदी मीडियम के फ्रेंड्स हैं उनके लिए भी एक बहुत अच्छी न्यूज़ है, और वो ये है कि अब अवेलेबल है Magnet Brains हिंदी। इसको आप सजेस्ट करिए कि वो लोग भी सब्सक्राइब कर ले ताकि उनका भी कोई नोटिफिकेशन मिस ना हो, जैसे कि आपका कोई नोटिफिकेशन मिस नहीं होता। क्योंकि बात यह है कि Magnet Brains ही एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जो किंडरगार्टन से क्लास ट्वेल्थ तक की जो एजुकेशन है वो बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट आपको दे रहा है, और वो भी ऐसी वैसी नहीं, बिल्कुल बहुत बढ़िया क्वालिटी कंटेंट और बेस्ट टीचर्स के साथ। आपको क्या करना है, अगर आपको सब चीजें पसंद आ गई है, बिल्कुल सेटल्ड, बढ़िया लग रहा है, सब समझ रहे हो, तो क्या करना है, लाइक करना है वीडियो को, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है ताकि आपको हर चीज का नोटिफिकेशन, कौन सा सब्जेक्ट का कौन सा वीडियो किस टाइम आया, आपको सब चीज पता चलती रहेगी। आप कुछ भी मिस नहीं करोगे, कोई पॉइंट मिस नहीं करोगे, इंपॉर्टेंट अपडेट्स कोई मिस नहीं होंगी। और आपको क्या करना है, आप इसे शेयर करिए अपने सारे फ्रेंड्स के साथ, सिबलिंग्स के साथ, सारे ग्रुप्स में, so that they can also access to Magnet Brains. Thank you so much.